नमस्कार दोस्तों, Ayurved Shala में आपका स्वागत है। आज हम महिलाओं के बारे में जानकारी देंगे। आज हम उन महिलाओं के बारे में जानकारी देंगे जिन महिलाओं के स्तनों में दूध की कम मात्रा रहती है, यानी दूध नहीं बन पाता है। जब बच्चे को जन्म देने के बाद महिलाओं के स्तनों में दूध नहीं बन पाता है तो उनका बच्चा दूध ना पीने के कारण कमज़ोर रहता है, मानसिक रूप से भी और शारीरिक रूप से भी। तो आज हम ऐसी जानकारी देंगे जिससे महिलाओं के स्तनों में किस प्रकार से हम दूध को बढ़ा सकते हैं और दूध कम क्यों उतरता है यह भी बताएंगे। जब महिला बच्चे को जन्म देती हैं तो बहुत ज़्यादा रक्त स्राव होने के कारण, यानी कि महिलाओं का रक्त ज़्यादा निकल जाने के कारण उनका शरीर कमज़ोर हो जाता है। इस कारण से उनके शरीर में, यानी उनके स्तनों में दूध की मात्रा कम बनने लगती है। यह भी बहुत सारे कारण देखने को मिले हैं। और भी बहुत सारे कारण हैं, जैसे कि सही समय पर उनका खान पान पे उनका ध्यान न देना या पौष्टिक भोजन उनको पूर्ण रूप से ना मिल पाना, यह बहुत सारे कारण हैं। और इसके अलावा भी हैं, जैसे कि परिवार में किसी प्रकार की लड़ाई झगड़े रहना, तनाव रहना या महिलाओं के ऊपर ध्यान न देना, यह भी मुख्य कारण पाए गए हैं जिन महिलाओं के स्तनों में दूध नहीं उतर पाता है। तो आइए हम शुरू करते हैं कि किस प्रकार से महिलाओं के स्तनों में दूध की बढ़ोतरी हम कैसे कर सकते हैं। लेकिन महिलाओं को ये जानना बहुत ज़रूरी है, अगर आप बच्चे को जब भी दूध पिलाते हैं तो आप बिल्कुल एकदम प्रसन्न मुद्रा में होनी चाहिए, यानी कि आपके चेहरे पर खुशी होनी चाहिए कि आप अपने बच्चे को दूध पिला रहे हैं। इससे उनके शरीर पे, उनके स्वास्थ्य पर बहुत अच्छा प्रभाव पड़ता है, बच्चा भी खुश रहता है और मानसिक रूप से भी बलवान बनता है। जो महिलाएं गुस्से में या किसी प्रकार टेंशन से बच्चे को जब दूध पिलाती हैं तो अक्सर बच्चे के पेट में दर्द की समस्या बनी रहती है और बच्चा चिड़चिड़ा रहता है। तो जब भी दूध पिलाएं तो आप एकदम प्रसन्न मुद्रा में होनी चाहिए और खुश रहनी चाहिए कि आप अपने बच्चे को दूध पिला रहे हैं। अब हम आपको कुछ घरेलू उपाय बता रहे हैं कि आप कुछ औषधियों के द्वारा अपने जो है स्तनों में दूध की बढ़ोतरी किस प्रकार कर सकती हैं। तो उसके लिए आपको क्या करना है, बिदारी गंध लेना है, मुलैठी लेनी है, सतावर लेना है, यह सौ सौ ग्राम की मात्रा में ले लेना। तीनों को अच्छी तरह कूट पीस कर इसका पाउडर बना लेना और इसे छान के रख लेना। इसे खाने लायक हो जाता है, जो बारीक पाउडर होता है।
इसी पाउडर की मात्रा में धागा मिश्री ले लेना, उसे अच्छी तरह से जो है कूट पीस कर उसका पाउडर बनाकर इसको मिला के रख लेना। और इसे क्या करना है, दो दो चम्मच की मात्रा में एक गिलास दूध में डालकर कम से कम 10 से 15 मिनट इसे उबालकर रोज़ सुबह शाम महिला को पिलाना है। इससे उनके दूध में अधिक मात्रा में बढ़ोतरी होने लगती है। इस मिश्रण को आपको 40 दिन तक लगातार देना चाहिए। इसके अलावा एक और घरेलू उपाय आप कर सकते हैं। सफ़ेद जीरा लेना है, सौंफ लेनी है और धागा मिश्री लेनी है। तीनों को अलग अलग पीस लीजिए। तीनों की मात्रा समान होनी चाहिए, यानी बराबर होनी चाहिए। अलग अलग पीसने के बाद इन सबको मिला लेना है और आपको ये 10-10 ग्राम की मात्रा में दिन में कम से कम 3 बार लेना है, दूध के साथ लेना है। इससे स्त्रियों के स्तनों में जो है अधिक मात्रा में दूध की बढ़ोतरी होती है। जिन महिलाओं के शरीर में खून की कमी के कारण स्तनों में दूध नहीं बन पाता है, तो आपको इसके लिए सबसे अच्छा उपाय बता रहा हूँ। आपको पका हुआ पपीता लेना है और 250 ग्राम से लेके 300 ग्राम की मात्रा में रोज़ सुबह को खाली पेट उस महिला को खिलाना है जो बच्चे को दूध पिलाती हैं। तो खून की कमी के कारण जब महिलाओं को दूध नहीं बन पाता है तो यह पपीता खाने से उनकी जो ये समस्या है यह ठीक हो जाती है और दूध में बढ़ोतरी होने लगती है। और अगला उपाय भी घरेलू उपाय है, बहुत ही अच्छा उपाय है। जब महिलाएं बच्चे को जन्म देती हैं, बहुत ज़्यादा ब्लड निकल जाता है या उनके शरीर की प्लेटलेट्स कम हो जाती हैं, तो इस कारण से भी उनके जो है स्तनों में दूध नहीं बन पाता है, खून की अधिक कमी हो जाती है, शरीर डाउन हो जाता है। तो आप इसके लिए क्या कर सकते हैं, आप पके हुए अंगूर लेना। उस अंगूर को जो है आपको क्या करना है, कम से कम दिन में 2 बार लेना है। यह आपको सुबह को सूरज निकलने के बाद और शाम को सूरज छिपने से पहले कम से कम 200-200 ग्राम की मात्रा में आपको रोज़ खाने हैं। सुबह शाम आप इसको दोपहर को भी ले सकते हैं। तो आपके जो ब्लड में प्लेटलेट्स की जो कमी आई है उसको भी पूरा करने का काम करता है और आपके रक्त में बढ़ोतरी करता है। जिन महिलाओं के स्तनों में दूध की कमी हो जाती है उसे भी बढ़ाने का काम करता है। तो ये अंगूर भी बहुत फ़ायदेमंद हैं घरेलू उपाय में। आज हम आपको एक और बड़ा अच्छा घरेलू उपाय बता रहे हैं जिसको कहते हैं मुनक्का। ये किशमिश का थोड़ा बड़ा रूप होता है, सभी महिलाएं जानती हैं, लेकिन यह नहीं जानती कि ये महिलाओं को कितना फ़ायदेमंद, मतलब कि उनके लिए कितना पौष्टिक होता है।
तो 10-12 मुनक्के लेके उसे दूध में डाल के एक गिलास में अच्छी तरह से उसे उबाल लीजिए और जब वह हल्का गुनगुना रहे तो उसे जो है महिला को पीने के लिए देना है। आप इसे दिन में 2 बार से लेके 3 बार तक पी सकती हैं और कम से कम 40 दिन से लेके 60 दिन तक आप इसका रोज़ सेवन करती हैं तो दूध में बढ़ोतरी होती है, चेहरे पे भी चमक आती है, हाथ पैरों की में जो दर्द की समस्या लगातार बनी रहती है वह ठीक होती है। जिनको पेट की समस्याएं हो जाती हैं महिलाओं को, वह ठीक हो जाती है, खाना सही ढंग से पचने लगता है। यह सारी समस्याएं उनकी धीरे धीरे ठीक होती हैं और शरीर पे धीरे धीरे चमक आने लगती है। तो बच्चे को जन्म देने के बाद जब महिलाएं के शरीर की एक तरह से रौनक ख़त्म हो जाती है, जिस कारण से उनके चेहरे की चमक भी डाउन होने लगती है, तो इस सेवन के करने से उनके चेहरे की चमक दोबारा वापस आ जाती है और दूध में अधिक मात्रा में भी बढ़ोतरी होने लगती है। इसी कारण से जब वह बच्चा दूध पीता है तो जब महिलाओं का दूध जब बच्चे पीते हैं तो उनके बच्चे भी उनके चेहरे पर चमक आती है, हाथ पैरों में जो उनकी ताकत आती है और वे मानसिक रूप से भी बलवान बनते हैं, ताकतवर बनते हैं, बुद्धिमान बनते हैं। तो महिलाओं को इस तरह के घरेलू उपाय करने से उनकी जो समस्याएं हैं वह ठीक हो जाएंगी। अगर आपको कोई और भी जानकारी हमसे चाहिए तो कमेंट करके आप हमसे पूछ सकते हैं। हमने ये महिलाओं के बारे में आपको आज जो जानकारी दी है, लेकिन कुछ पुरुषों के लिए भी हमारे पास जानकारी है। आप ये स्क्रीन पर देख रहे हैं, ये पुरुषों के लिए एक बहुत ही महत्वपूर्ण वीडियो है, इसको देखना ना भूलें। दोस्तों, हमारा वीडियो आपको अच्छा लगा है तो इसे लाइक कीजिए और शेयर ज़रूर कीजिए। अगला वीडियो देखने के लिए बेल आइकन का बटन ज़रूर दबाएं। दोस्तों, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करो क्योंकि Ayurved Shala है आयुर्वेद की पाठशाला। नमस्कार।